बॉर्डिंग बच्चो आज हम रेसंदों का अम्री चार जो लवन है उसका आगे का पाट एक वीडियो में आपको पहले बनाकर भीज़ती आए आगे हम पढ़ेंगे गंधिया सूचक क्या होते हैं और उनके द्वारा हम अम्री चार कर कैसे पता लगा सकते हैं तो सबसे पहले हम परिवाशा देखते हैं कि गंधिया सूचक किसे कहते हैं तो गंधिया सूचक होता है वे पधार जिनकी गंध अम्री या शारग की उपस्तिती में बदल जाती है उन्हें हम गंधिया सूचक कहते हैं जैसे लॉंका दे है वानिला है और बहुत सारे सूचक ह तो जो लॉमक, तेल ना है वो अमलोगी उपस्तिति और शहारग की उपस्तितिति में चेन्ज नहीं होती है प्याज का तेल इसके उपस्तितिति की çoिरल वचम नहीं पढ़ता है एज़ता है ईसजेही बनीला है जो हम आiczकि फलैमर ले तक में सावचा besch隆 होती है तो सब इसे पहले हैं उने अभीक्रिया उतर के अभिक्रिया कराते हैं अमरा की धातुं से अभीकिरिया जब हम कराते हैं, तो क्या बनता है? हाइडोजन गैस देते हैं, जब किसी भी अमरे की धातु के साथ अभीकिरिया कराते हैं, इसकी कराते हमने जेडन की, तो क्या बनेगा ZNC2 plus hydrogen gas तो जब किसी भी हमने के साथ अभी किरा कराते हैं तो hydrogen gas का निर्मान होताब इसमा कैसे पता चलेगा कि hydrogen gas है जब हम इसके पास जलती हुई तिली ले जाएंगे इस hydrogen gas के पास जलती हुई तिली ले जाएंगे तो फटटफटगी जोनी के साथ पूछ जाते हैं मतलए कॉप धनी उत्वन पर ने करती है इसमें पता चलता है किसमें क्या है hydrogen gas है दूसरी है धातु कार्णेटों के साथ अभी किरिया तो धातु कार्णेट साथ अभी किरा कराएंगे अर्कार्णेटों के साथ अभी किरिया तो अभी धातु कार्णेट तो अछिस NCl है इसकी धातु कार्णेट NaCl इसकी अभी किरा कराएंगे तो क्या बनेगा NaCl प्लस H2O प्लस C02 लावन प्लस जल प्लस karbon di-oxide का नियिमान 22 को संत्वलित करनेजिया इसको भी संतुलित कर लिए, से न की 2 है कि हम संतुलित कर लिए पूरी अभीकृगरा संतुलित है तो इस तरह in हम लोग इन ह 550 आटा तो के साथ आभीकृया करवाथ जिसके पाध है हीज हीन आप आपकृगरा ने हम लोग अभीकृया साथ अभी के लिया हूँ. SCl प्लस NaH CO3 इसके साथ कराएंगे कि हाटू hydrogen carbonate है, तो क्या बनेगा NaCl प्लस H2O प्लस CO2 तो लवन प्लस जल प्लस carbon dioxide का निर्मार होता है. यह अभी के लिया हमारी संतुलित अभी के लिया है और इस तरह से इसमें लवन प्लस जल का निर्मार होता है. इसके बाद आती है आपकी थातू अप्साइड के साथ अभी के लिया हम लोगी अभी हम अभी के लिया है पढ़ रहे हैं तो अभी थातू अप्साइड के साथ अभी के लिया थातू अप्साइड के साथ अबिक्रिया करता है तो धातु अक्साइड का निर्मान होता है तो क्या बनेगा CuCl2 प्लस H2O 11 प्लस जलका निर्मान होता है अब यह हमारी अबिक्रिया संपलित अबिक्रिया है और इसे हम क्या कहते हैं 11 प्लस जलका निर्मान होता है अमलों की धात्विक ऑक्साइड के साथ अभी क्रिया करके ये लवन प्लस जल का निर्मान करता है इसके बाद हैं अमलों की शारग के साथ अभी क्रिया शारग के साथ अमलों एनियो एज प्लस एसल शारग के लिए हमने प्रबल अमल है जब इसकी अभिक्रिया कराएंगे तो क्या बनेगा NECL प्लस H2, 11 प्लस जल का रिर्मान होता है और इस अभिक्रिया को हम उदासिनी करण अभिक्रिया भी कहते हैं कौन सी अभिक्रिया कहते हैं? उदासिनी करण अभिक्रिया भी कहते हैं इस तरह से हम अम्लों की विवन अभिक्रियाओं को देखते हैं अब हैं शारों की साथ अभिक्रिया क्योंकि हमें पढ़ने हैं अम्लों शार के रासाइनी गुंदर अब हम पढ़ेंगे शारों के साथ अभिक्रियाओं तो सबसे पहले शारों के साथ अभीक्रिया, शारों के साथ अभीक्रिया, हमने वहाँ पढ़ी थी सबसे पहले धातुओं के, तो शारों किसे कहते हैं, शारों को होते हैं, जो जल्य विलियर में OH आयन देते हैं, वो शारों के कहलाते हैं, और ऐसे ही अमन क्या कहलाते हैं, जो H प्लस आयान देती हैं तो हमने अचाई हुराओं परेंगे शारों की tight सब्से पहले हम परेंगे धातु के साथ अभिगिया जैसे हमने करें NA OH ये शारक है इसकी अभिग्री आमने धातु के साथ कर रहीं तो क्या बनेगा NA2 ZN o 2 NA2 ZN o 2 PLUS HCO हो ये इसका निर्मान होगा ये क्या है ये है सोडियां जिंकेट क्या है सोडियां जिंकेट इसका निर्मान होता है जब शारों की अभिक्रिया धातु के साथ करवाते हैं तो सोडियां जिंकेट का निर्मान होता है और इस अभिक्रिया को हम संतुलित अभिक्रिया कहते हैं य NaOH plus CO2 अधार्पिक ऑक्साइड यह होते NaOH plus CO2 तो क्या बनेगा? इसमें क्या बनेगा? Na2CO3 का निर्मार होगा Na2CO3 plus H2O इसका निर्मार होगा यह दो जाएंगे और जब हम अधार्पिक ऑक्साइड के साथ शारो के अभिक्रिया कराते है तो धातुकार्पने प्लस जल का निर्मा धातुकार्पने भी क्या है? उतासी मिलियन है तो इसका निर्मार होता है इसके बाद आती है हमारी अमलों के साथ अभिक्रिया जब हमने अमली की अभिक्रिया पढ़ेती तो शारों की साथ अभीक्रिया कराएती हैं, अब हम शार की अभीक्रिया कर रहे हैं, तो अमली की अभीक्रिया भी कराएं, तो शारों की अभीक्रिया करवाते हैं, तो वही लबन प्लस जल का निर्मान होता है, और वही अभीक्रिया क्या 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 क् शारों का अधातू कार्वनेट और हाइडोजन कार्वनेट के साथ कोई अभी करिया नहीं करता है इसके माद आती है आपके शार किसे कहते तो यह मैंने आपको पहले भी पढ़ा चुकी कि शार क्या होते है कि जल आपको यह मीशारत कहें है इसके माद आता है हमारा पीएज उसके लिता renowned पयाइज में किसी बिलियन में हाइडोजन आयनों की सांधता आयनों की सांधता ग्याद करने के लिए किसी बिलियन में हाइडोजन आयनों की सांधता ग्याद करने के लिए सांधता ग्याद करने के लिए एक स्केल का उप्योग किया जाता है किया जाता है जिसे पी-एच स्केल कहते है जिसे क्या कहते है पी-एच स्केल कहते है जिसे पी-एच स्केल कहते है हाइडोजन आयनों की जो हाइडोजन की जो खोज है इसकी पी-एच स्केल की खोज है वो सौरेंसन बेग्यानिक ने की थी इसमें क्या होता है एक-एच होता है इस तरह से एक-एच होता है इसमें मान अंकित होते हैं जी-एच से ौरेंसे ,च भी-एच क्या क्या दो oney क्या पांच शे याँव शा पी 8-9-10-11-12-13-14 इस तरह से इसमें मान अंकित होते हैं अगर सा accessible की कहलाती है एगर सब्स से वी बदार्ट का मान अगर साथ है तो Scout तो क्या कहलाएगा उदासी बिलियर कहलाएगा इस तरह से इसमें pH में होते हैं इसमें यह होते हैं अब प्रबल अम्ल किसे कहते हैं तो यह तो हो गया प्रबल अम्ल और प्रबल शाल तो प्रबल अम्ल क्या होते हैं प्रबल अम्ल गो होते हैं जिनमें हाइडोजन आयनों की स कि सांधिता एक आई अाय तन में јोती है, उन्हें प्रबलमब कहते है। इसके बाद है तनुकर तनु कर जब अम्लवेट शार में जल मिलाया जाता है जल मिलाया जाता है तो उसमें H प्लस OH आयनों की सांदता इकाई आयतन में कम हो जाती है इकाई आयतन में कम हो जाती है और इसे हम क्या कहते हैं तनु का मतलब आप जानते हूं पतला करना इसे क्या कहते हैं तनु करन कहते हैं जब अम्लवेट शार में जल मिलाया जाता है तो उसमें H प्लस आयनों और हैडरोकसाइड आयनों की सांदता इकाई आयतन में क्या हो जाती हैं कम हो जाते हैं और इसको क्या कहते हैं तनु करन कहते हैं उसको पतला करना ही तनु करन होता है तो यह हमारे हैं अब है हमारे की जो pH होता है उसका हमारे जैनिक जीवन में क्या महत हो है हमारे जीवन में पी-एच का महत्व हो देखो पच्चों हम जानते हैं कि हमारे जीवन में पी-एच का बहुत महत्व है हमारे जीवन को अच्छे से चलाने के लिए पी-एच सही होना चाहिए हमारे शरी का पी-एच होता है 5-7 Shaq've की पी-एच काम cage के शीवन करता है ठीके सिसी प्रिकार जो पी-एच पौदी वते है या स्पसल गों प्त॑ आवसरती थे तो उसको भी सही प्राज पी-एच पी-एच इससे पीएच की आवसरता होती है क्योंकि उसी जब समूजित पीया जोगा तब भी पौदय अच्छ से ब्रढ़ी कर सकते हैं इसी तरह हववारे पी तो भी हाइड़ोक्लोरी कमरे उतपन करता है इतना करता है? हाइड्रोकलोरिकम बहुत जाता उत्पन करने लग जाता है तो हमारी पेट में जलन हुने लगती है और इस जलन को कम करने के लिए हम कोई भी शारग इस्तमाल करते हैं या कोई भी यूज का मैंगिशय जैसे है या हम घर में इनों कगरा है यह पीकर उसको शांत्र करते हैं क्योंकि आमले के प्रभाब को कौन कम करता है? शारग ही कम करता है इसी प्रकार आपने देखा होगा कि हमारे नात जो हमारा घुम है उसकी प्याज पांच से पांच पूंट पांच या छे के बीच होनी चाहिए तो हमारे टााटों का जब ज़ड़ने लग जाता है तो इसके लिए भी हमें कुछ इन प्रकार का खूंट पेस्ट करना चाहिए जिसे हमारे नातों को बचाया जाए आपने देखा होगा कई बार जब मदू-मक्की या टाट्या हमें खा जाता है तो वो हमारे शेड़ी पर कम्र कर श्राप करता है जिसे हम पॉर्मी कम्र कहते हैं और बहुत जागा हमारे शेड़ी पर जलन होने लगते हैं इस जलन को कम करने के लिए हम कोई भी सोडा या लोग इसकर उसको लगाते हैं जिसकी जलन कम हो जाते हैं तो हमारे जीवन में pH का बहुत मैश्वेर हैं कुछ pH हैं जिनकी हमें बहुत ज़्यादा आवश्रक्ता पड़ेगी जैसे HCl HCl की pH होती है 0 क्योंकि प्रबल अम्र होता है इसी तरह जठार रस है जठार रस की pH होती है 1.2 नीपु का रस है इसकी pH होती है 2.2 भूत रहे इसकी 5.5 लाज 6.5 से 7.5 की बीच इसकी परास होती है कॉफी 4.5 से 5.5 की होती है दूद इसकी pH का मान 6 होता है शुद्जल इसकी pH 7 होती है रग्त इसकी pH 7.4 होती है और M.G.O.S. का होल्ट आइज इसकी pH इतनी होती है 14 होती है इस तरह से हमें कुछ pH की अवश्यक्ता पड़ेगी आगे का डॉपिंग हम अग्ली वीडियों पड़ेगी तक तक के लिए धन्यवाद झाल से हमें आम की अवश्यक्ता पड़ेगी झाल से का इसकी है यवाद की के खड़ेगी झाल सकता है 15 म्यवां झाल से और M.G.O.S. पाल से हमें अपन्यवाद